जय हिंद, जय Bharat and welcome to CUET UG study capital. तो बीएचयू का फिजिकल वेरिफिकेशन की डेट्स आ चुकी हैं और क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना पड़ेगा तभी आपका फिजिकल वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा। ध्यान रखना, ज्यादातर बच्चों को दिक्कतें नहीं आती फिजिकल वेरिफिकेशन में, लेकिन अगर छोटी मोटी तुमने मिस्टेक की और उनमें तुम्हारी गलतियां हैं तो एडमिशन कैंसिल तक हो सकता है, ठीक है। तो ये गलतियां मत करना। ये डॉक्यूमेंट्स अगर अब तक नहीं बनवाए तो एटलीस्ट अप्लाई करा लो। अगर तुम्हारे पास एक रिसिप्ट भी होगी तो भी बीएचयू मान जाएगा, लेकिन अगर तुमने ना तो अप्लाई किया है ना रिसिप्ट है और बहुत पुराना सर्टिफिकेट पड़ा है, एडमिशन बाहर कर देगा, ठीक है। तो कब आपको फिजिकल वेरिफिकेशन कराने आना है उसकी डेट्स आ चुकी हैं, तो पहले डेट देख लो आप लोग, ठीक है। तो बीएचयू का फोर्थ राउंड का शेड्यूल आया तो उसमें बीएचयू ने साफ साफ कहा है कि सभी बच्चों को, चाहे वो बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, आपका जिसमें भी एडमिशन हुआ है, आपको तेरह सितंबर से लेकर चौदह सितंबर तक अपने डिपार्टमेंट में जाके, फैकल्टी में जाके आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा, ठीक है। इसमें यहाँ पे लिखा एक्सक्लूडिंग स्पॉट राउंड, जो स्पॉट राउंड वाले बच्चे हैं उनका एडमिशन अभी जस्ट शुरू हुआ है तो उनको छोड़ दिया जा रहा है, लेकिन जिन बच्चों को फोर्थ राउंड तक एडमिशन मिल चुका है, चाहे वो एफिलेटेड कॉलेज के हों चाहे वो मेन कैंपस के हों, आपको तेरह चौदह आठ तारीख को कॉलेज आके अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना ही कराना पड़ेगा। और तुमको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे उस चीज को जरा देख लो, ठीक है। तो बीएचयू का ही मैंने वो खोल के रखा हुआ है ऑफिशियल बीएचयू का जो यूजी काउंसलिंग का था, एक बार दिखा देता हूं मैं, देख लो एक बार, ठीक है। ये देखो बीएचयू का मैंने खोल के रखा हुआ है। तो अब देखो तुमको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, जरा इनको डॉक्यूमेंट्स को बनवा लो या नहीं बनवाए तो एटलीस्ट अप्लाई करके तो रख लो, ठीक है। पहली बात तो अपनी बारहवीं की मार्कशीट लेके चले जाना, ठीक है। दूसरी बात तुम्हारा जो सीयूईटी का स्कोर कार्ड है, तुम्हारे कितने नंबर आए थे उसको लेके जाना है। तीसरा, जब अपना एडमिशन आप करा लेते हो तो आपको फी रिसिप्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं फिर से बोल देता हूं, फी रिसिप्ट क्या सर, फी रिसिप्ट, तुमने जो फीस भरी है ना, जहां से भी फीस भरी है उसको फी रिसिप्ट को लेके चले जाना, ठीक है। फी रिसिप्ट, बारहवीं की मार्कशीट, तुम्हारा सीयूईटी का स्कोर कार्ड है ना। अब आगे देखो और क्या क्या चाहिए। दो मतलब अपनी चार पांच पासपोर्ट साइज फोटो लेके आना, ठीक है, मतलब यहाँ पे लगेंगी। उसके बाद आपको स्कैंड कॉपी अपना सिग्नेचर का तो यहाँ पे मिल जाएगा, उसको कोई दिक्कत नहीं है। अपने क्लास दसवीं का भी मार्कशीट लेके आना पड़ेगा तुमको, डेट ऑफ बर्थ को प्रूव करने के लिए दसवीं की मार्कशीट लगती है। तो बारहवीं की, दसवीं की, सीयूईटी की रिसिप्ट, सीयूईटी का स्कोर कार्ड, दो फोटोग्राफ, सिग्नेचर। सिग्नेचर तुमको मतलब ऐसा कुछ नहीं कि बहुत अलग सिग्नेचर बनवाना पड़ेगा, स्कैंड सिग्नेचर चाहिए तो कहीं भी बन जाएगा, साइबर कैफे में जाना कोई भी बना देगा उसको, ठीक है। अब आपका अगर कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट है, एससी का, एसटी का, ओबीसी का, ओबीसी एनसीएल का, ईडब्ल्यूएस का, बीएचयू एम्प्लॉय अवार्ड का, तुमको सर्टिफिकेट लेके आना पड़ेगा। अगर तुमने इसका फायदा उठाया है तो तुमको सर्टिफिकेट लेके आना पड़ेगा। और बीएचयू में सेंट्रल लेवल का ही सर्टिफिकेट मान्य है, स्टेट लेवल का मान्य नहीं है, ठीक है। अगर अभी के तुम्हारे पास स्टेट सर्टिफिकेट है कोई भी दिक्कत नहीं है, आके तुम सेंट्रल के लिए अप्लाई कर दो, यहाँ के बात कर लेना, बीएचयू मान जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर लेके जरूर आना। अगर ओबीसी है तुमने अप्लाई किया है, ना तो तुम्हारे पास स्टेट का है ना तो तुम्हारे पास सेंट्रल का है, तो फिर इससे अच्छा मत आओ, क्योंकि तुम्हारा एडमिशन ऑलरेडी बीएचयू कैंसिल कर देगा, ठीक। उसके बाद देखो तुमने कोई भी अपना मार्कशीट वो तो सब ठीक है। अब उसके बाद तुम्हारा टीसी लगेगा, तुम्हारा कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगेगा, माइग्रेशन लगेगा, डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा। डोमिसाइल सर्टिफिकेट बहुत हद तक नहीं लगता है, पर फिर भी एक बार बनवा लेना।
ना भी बने तो इसके लिए बहुत परेशान मत होना, ठीक है, क्योंकि दसवीं से मार्कशीट से वो लोग इतना परेशान नहीं करते इसके लिए। पर तुम्हारा जो स्कूल है वहां से तुम्हारी टीसी, तुम्हारा कैरेक्टर सर्टिफिकेट और माइग्रेशन स्कूल का ही देना है तुम्हारा काम है। तो स्कूल से जाके कल ही अपने स्कूल जाके, कल सैटरडे है, कल जाके उनको बोल देना कि सर मेरा ये बनवा दीजिए, ठीक है। तो तीनों चीजें बनवा लेना। क्या क्या चीजें हैं फिर से बता देता हूँ। बारहवीं की मार्कशीट है, सीयूईटी का स्कोर कार्ड है, सीयूईटी की फी रिसिप्ट है, S C S T W S का तुम्हारे सर्टिफिकेट है सेंट्रल लेवल का, ठीक है। दसवीं की मार्कशीट है तुम्हारा वो चेक करने के लिए, डेट ऑफ बर्थ चेक करने के लिए, उसी के साथ साथ तुम्हारा टीसी लगेगा, माइग्रेशन लगेगा और कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगेगा, ये सारी चीजें लगेंगी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे बीएचयू में दो फॉर्म भराए जाएंगे, एंटी रैगिंग फॉर्म की तुम यहाँ आके ना तो एंटी रैगिंग करोगे ना तो तुम्हारे साथ रैगिंग होगी, अगर करते हो तो बीएचयू के पास पूरा अधिकार है कि तुमको यहाँ से बाहर निकाल दिया जाए, ठीक है। उसके बाद डोजियर और एंटी रैगिंग फॉर्म तुमको दो भरने पड़ेंगे, तो एक पेरेंट्स द्वारा एक तुम्हारे द्वारा। अब ध्यान रखना, अगर आप पेरेंट्स को नहीं ला सकते हो तो परेशान मत करना, पेरेंट्स वाला भी तुम ही लोग भर देना, उनकी जगह अपना साइन कर देना, ठीक है। अगर आ सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, एडमिशन हो अच्छी यूनिवर्सिटी में, उनको भी आके कैंपस दिखाओ, वीटी घुमाओ, लेके आना, उनको खुशी होगी। पर नहीं भी ला सकते पेरेंट्स को तो दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। एंटी रैगिंग फॉर्म पेरेंट्स का ही भरना पड़ता है, तुम्हारा ही भरना पड़ता है, तुम दोनों भर दोगे कोई दिक्कत नहीं है। डोजियर, डोजियर अलग तरह का फॉर्म होता है, तुमको ये भरना पड़ता है, ये तुमको यहीं से मिल जाएगा, बीएचयू डिपार्टमेंट से ही मिलेगा। डिपार्टमेंट जाओगे तुमको दोनों फॉर्म डिपार्टमेंट देगा, और ये तुमको घर से लेके आना है, साथ में घर से अपना जो खाने आने पीने का सामान है वो लेके आना, यहाँ पे रूम ढूंढ के अगले दिन क्लास करना स्टार्ट कर देना। तेरह और चौदह तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, तो भूलना मत इस चीज को। Affiliated college, main campus, BA, BSc, BCom सभी बच्चों के लिए, ठीक। मैं तुमको अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखो।